कभी आपने सोचा है कि इतना मेहनत करने के बार भी ऐसा क्यूं होता है कि कुछ लोग असफल होते हैं एक तरफ कोई आस्मान की बिलंदियों को छूता है और दूसरी तरफ कोई बार-बार कोशिश करने के बार भी आगे नहीं बढ़ता आज मैं आपको कुछ ऐसे पॉइंट बताऊँगा जो काफी हद तक आपकी मदद करेंगे यह जानने में कि हम बार-बार असफल क्यूं होते है सबसे पहले तो यह जानने कि असफल होने का मतलब क्या है असफल होने का मतलब यह नहीं है कि आपके पास पैसे नहीं है या घर नहीं है या फिर बड़ी गाड़ी नहीं है असफल होने का मतलब यह है कि जब हम किसी काम को करने की कोशिश करते हैं और हम उसमें फेल हो जाते हैं fail होने का सबसे पहला point है खुद की मेहनद पर doubt करना अगर आप अपने ही struggle पर doubt करते हो तो उससे आपका motivation down होता है जो आपके failure का current बनता है अगला point है advertising your goals ये मैंने पहले भी अपनी वीडियोज में बताया है कि अपने लक्ष और अपने plans को कभी किसी के साथ share ना करो जो भी आप कर रहे हो उससे चुपचाप करो नमबर त्री planning की कमी होना हमेशा कुछ भी करने से पहले एक plan उसके साथ एक backup plan ज़रूर बिना कर चलो नमबर फोर distraction जो काम आप करते हो उससे कभी distract ना हो distraction failures के कारणों में से सबसे एहम है अपना हर काम full concentration के साथ करो नमबर फाइव और सबसे important point समय पर कोई काम ना करना दोस्तों अगर आप कोई काम समय पर नहीं करते हो तो समय तो निकल जाता है पर आपको बाद में पच्चताने के लवाट कुछ हासिल नहीं होता क्योंकि समय किसी का इंतिजार नहीं करता इसलिए आपको अपना हर काम समय पर करना जाएए